करेला बले ही कडवा हो लेकिन करेले के हैं हसारो फाइदे और अगर आपने इस तरह के से करेले की सबजी बना ली वादा करती हूँ आपको ये सबजी बहुत पसंद आएगी हम करेले का उपर का चिलका निकाल लेंगे फिर बीच में से कट करके अंदर का बीच निकाल लेंगे बाद में लसन, हरे मिच और अत्रक की पेश्ट बना लेंगे बाद में एक बाउल में मुंगफली पाउडर, लाल मिच पाउडर, धनिया पाउडर, तील, नमक और एक चमशक कर टाल देंगे बाद में भुजिया से उगों दरदरा कुटकी इसके अंदर डाल देंगे उपर से कसूरी मेथी, हरातनिया और तेल डाल के मिक्स कर लेंगे फिर करेले को उबलते हुए पानी में नमक डाल के 10-15 मिनित तक पकाएंगे नमक डाल के बॉयल करने से करेले की कड़वा दूर हो जाएगी करेले ठंडे हो जाए तब इसमें मसाला डाल देंगे एक कड़ए में तेल, हिंग और परे हुए करेले डाल देंगे अब उपर से बनाया हुआ मसाला डाल देंगे ज्यादे तर लोगों को करेले की सबजी कड़वी होने की कारण पसंद नहीं आती पर एक जिसका ध्यान रखे जितनी चीज़े कड़वी होती है उसके उतने ही फाइदे होते है तो आप भी एक बार करेले की सबजी जरूर बनाएए और इसरी को शेर कर दे